दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेतरीन प्लान के जैसा कि आपने हमारा थम्निल देखा होगा इसी को डिसकस करेंगे जिसका साइज है 25 x 45 हमारे एक के सब्सक्राइबर है और उन्होंने हमारी पेड सर्विस का इस्तमाल किया उन्होंने हमें कॉंटेक्ट किया ह हमारा नमबर डिस्केप्शन में दिया रहता अगर आप हमें कॉंटेक्ट करना चाहते हैं लेकिन केवल पेड यूजर ही कॉंटेक्ट करें आप हमें कॉंटेक्ट करके अपना घर मकान या किसी रेश्टोरेंट हूटल जो भी बनवाना चाहते हैं उसका मैप करेड़ करवा तो जो आज का टॉपिक है जो आज का हमारा मॉडल है 25 प्राश 45 का विद्ध कार पार्किंग उसको हम डिसकस करेंगे इसका टूडे और 30 मैप दोनों तो जो भी आपको उसमें रिक्वार्मेंट लगे कमी लगे या आपको अच्छा लगे आप हमें अपना उपिनिन जरूर द तो बहुत ही बेद्रीन प्लान मैंने आपको बता रख था है स्बको डिसकस किया है तो मैं जरे इसको पहले आपको जूम करके दिखाता हूँ आपको इसका टेक्सर बगारा देख पा रहा है यह आपकी रेलिंग है और इसका लाश प्लूर है सबस्परब मैं जो आप यहप इसके माइक्सराम जूम नहीं कर पा रहा हो तो मैं इस पیल को पहले हटा देता हूं इसके बाद आपको फूरा डिसकस करता हूं कि अमेरे पील हटा दिया आपे जो आपको जेंड़ति को मिल रहा हनो एक है उतल इसका इसाँ दिस्कस करओंगा इस HR होmaईwritingраos तो सबसे पहले इसके ground floor पर चलता हूँ तो यह इसका ground floor है दोस्तों मैं और maximum जूम करता हूँ जिससे आपको clarity और originality दिखने लगे तो यह दिखी सबसे पहले मैं बात करता हूँ यह आपकी railing है जो आप देख पाने इसका main door है और यह railing का part है और यह इसका slope है जहां से आप अपनी four wheeler को उपर ले जाएंगे तो यह मैं जूम करता हूँ तो यह दिखी four wheeler को खड़ी करनी का space है जो stairs के नीचे होगा और stairs मैंने थोड़ा सा पीछे सी भी बनाया है जिसमें आपकी four wheeler आराम से लगबग 6 फिट का मैंने आपर parking का space दिया है जहांपर आप garden वगएरा लगा सकते हैं और car भी आसानी से पार्ख कर सकते हैं फ़र्स्ट आप आप आपको एक bedroom मिलता है जिसको मैंने बहार से door भी दिया है साथ साथ एक ventilation विंडो और एक यहां से विंडो दिया है और यह पूरा एक आप गेश्ट रूम है जाग गेश्ट रूम है जो भी चाहें उस ऐसे इस्तमाल कर सकते हैं इसके वाज यह कार पार्किंग स्पेश हो गया आप जैसे अंदर आते हैं तो यह सबसे पहले आपको मिल जाता है किच्छन जो किच्छन का साइज है बहुत बड़ा किच्छन दोस्तों जहां पर आपको एक window एक door भी मिलता है साइड में यह आपका living hall type का मिल जाता है और साथ-साथ यह आपका लेट्रिंग और बात्रूम एक combined मैंने यहां पर केडिट किया है और दोस्तों यह जो आप space देख रहे हों जगे देख रहे हों यहां पर आप जाल उपर रखवाएंगे छट में जिसमें वेट्रिंग बात्रूम यह आपका kitchen और यह बैट्रूम और यह जाल हो गया यहां का portion यह खतम हो जाता है तो जैसे आप पीछे आते हैं यह एक आपको बड़ा सा bathroom मिलना जिसको master bathroom बोलेंगे जिसके लिए आप मैंने डूर यह दिया है और एक यह बैट्रूम मिलता है जिसके लिए मैंने डूर यह दिया है अब हम बात करते हैं इस वाले रूम के और यह जो आपका यह second portion देख रहे हैं यह एक जाल है जो आप सबसे पीछे अपने करके रखवाएंगे इसमें ventilation की कोई problem ना हो इस वाले जाल से जो सथ पर रखेगा आपका इस room से होकर यहाँ पर जाएंगे इसके बाद आप later और bathroom में जा सकते हैं इस room से भी आप यह से जाल की इनिशियाली स्पेस में जा सकते हैं इस room के लिए भी इसी जाल से ventilation का काम करेगा यह और इस room के लिए भी आपका यह जो एक यहाँ पर जाल रखा होगा यह भी आपका इस room और यह वगेरा पूरा यहाँ पर आपका जो living hall डैप का है सब कुछ यहाँ पर आपको ventilation प्रॉपर तरीके से मिलने वाल है तो आपको यहाँ पर तीन bedroom मतलब दो bedroom मिलते हैं साथ साथ एक master bedroom आपका kitchen लेटरिंग बातरों यहाँ पर दो मिल जाती हैं दो जाल मिलते हैं आपका living hall डैप के मिलता है with car parking यहाँ पर आपको मिलता है stairs के नीचे और आपको garden के लिए भी यहाँ पर space मिल जाता है तो यह तो जो bondi का texture वगर आप देख पा रहे हैं कि यह तो इसका ground floor था अब आप चलते हैं इसके first floor पर तो first floor मैं already आपको discuss कर चुका हूँ यह इसका first floor है आप maximum zoom करता हूँ इसमें आपको bondi का texture वगर देखने को मिल जाए यह दोस्तों bondi का जो मैंने create किया है यह आपकी railing जिसको आउट करते हैं थोड़ा सा और इसके बाद 4 फूट का bondi और फ्रेंट में railing यह डिजाइन किया है और यह जो आप गुम्टी देख रहे होंगे यह दोस्तों तो इस ट्रेट आप ढग देंगे इस गुम्टी से और इसके लिए डोर मैंने दिया और यह आपकी railing वगर आप आपको description में मिल जाएगा आप हमें वहाँ पर contact कर सकते हैं और आप किसी भी टाइप का माकान, रिज्टो, रेंट या होटल वगएरा जो भी design करवना चाहते हैं करवा सकते हैं तो please इस वीडियो का like से रूर करें अगर आपने भी तक small house plan को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लें, thanks for watching कर दो दो अगर एंद कर दो लेंगे।